प्रिय छात्रों, आज अपने अध्ययन करेंगे different methods of cost accounting, लागत लेखांकन की विभिन्न विधियाँ। इसके अंतर्गत कौन-कौन से मेथड्स का उपयोग किया जाता है उसका अध्ययन करेंगे। यद्यपि सभी व्यवसाय में लेखांकन का मौलिक सिद्धांत एक ही होता है, परंतु व्यवसाय की प्रति अनुसार लेखा रखने की पद्धति अलग-अलग होती है। इसी प्रकार लागत लेखांकन की भी सभी पद्धतियों का तो एक ही है, लेकिन फिर भी प्रत्येक उद्योग उसकी स्थिति एवं आवश्यकता को ध्यान में रखकर लागत लेखांकन पद्धति अपनाई जाती है। यानी कि प्रत्येक जो इंडस्ट्री है, उद्योग जो है, कौन-कौन सी लागत लेखा पद्धति को अपनाता है, उसकी विभिन्न जो पद्धतियां हैं उनका आज अपने अध्ययन करेंगे। सर्वप्रथम जो है यूनिट कॉस्टिंग मेथड, जिसे हिंदी में कहते हैं इकाई लागत निर्धारण पद्धति। इस पद्धति का वहाँ पर उपयोग किया जाता है जहाँ कार्य निरंतर चलता रहता हो और निर्मित किए जाने वाले माल की सभी इकाइयाँ एक समान हो। मुख्य बात क्या है, यूनिट कॉस्टिंग मेथड या सिंगल आउटपुट कॉस्टिंग मेथड का उपयोग वहाँ किया जाता है कार्य में निरंतरता हो एवं यूनिट्स में जो है होमोजीनियस यूनिट्स हो, continuity in production and homogeneous units, वहाँ पर यूनिट कॉस्टिंग मेथड का प्रयोग किया जाता है। उदाहरण, ईंटों के भट्टे, खदान, आटा मिल, कपड़ा मिल, कागज़, दुग्ध उत्पादन, सीमेंट के कारखाने, चीनी मिल, शराब के कारखाने आदि में इस पद्धति का उपयोग किया जाता है, क्योंकि इन सब व्यवसाय में एक ही प्रकार व लगातार उत्पादन होता रहता है तथा लागत की प्रमापित इकाई होती है। इस पद्धति का मुख्य उद्देश्य उत्पादन के प्रत्येक स्थान पर प्रति इकाई लागत का निर्धारण करना। इस रीति के अंतर्गत लागत ज्ञात करने हेतु लागत पत्रक cost sheet, statement of cost तैयार किया जाता है तथा कुल लागत में उत्पादित इकाइयों की संख्या का भाग देकर प्रति इकाई ज्ञात कर ली जाती। अर्थात यूनिट कॉस्टिंग मेथड कहाँ लागू हुआ या सिंगल आउटपुट कॉस्टिंग, जहाँ पर होमोजीनियस यूनिट्स हो, यानी कि एक ही आकार प्रकार की हो और उत्पादन में निरंतरता हो। हम प्रत्येक स्तर पर यूनिट कॉस्टिंग के अंतर्गत हम प्रत्येक स्तर पर उस उत्पाद की प्रति इकाई लागत ज्ञात करना चाहते हैं। प्रत्येक स्तर पर कैसे मटेरियल की पर यूनिट कॉस्ट कितनी है, लेबर की, डायरेक्ट लेबर की कितनी है, फैक्ट्री ओवरहेड्स पर यूनिट कितने हैं, ऑफिस ओवरहेड्स पर यूनिट कितने हैं, selling and distribution overheads per unit कितने हैं। प्रत्येक स्तर पर प्रति इकाई लागत ज्ञात करनी होती है। ऐसी स्थिति में हम यूनिट कॉस्टिंग मेथड का उपयोग करते हैं। इसका निर्धारण कॉस्ट शीट के द्वारा, स्टेटमेंट ऑफ कॉस्ट के द्वारा तैयार किया जाता है। इसका विस्तृत अध्ययन अपने बाद में करेंगे। तो मुख्य बात, होमोजीनियस यूनिट्स हो, कंटिन्यूटी इन प्रोडक्शन हो, वहाँ पर यूनिट कॉस्टिंग मेथड का प्रयोग किया जाता है। अगला है नेक्स्ट, उपकार्य या ठेका लागत निर्धारण नीति, जॉब और कॉन्ट्रैक्ट कॉस्टिंग मेथड। सबसे पहली बात इसमें समझनी है कि कहाँ पर ये एप्लीकेबल होता है। जहाँ आप ऑर्डर दें, ऑन ऑर्डर कोई कार्य हो, वहाँ पर जॉब या कॉन्ट्रैक्ट कॉस्टिंग मेथड एप्लीकेबल हो। प्लस फर्स्ट प्लेस ऑर्डर, पहले आप आदेश दें। तो जहाँ आदेशानुसार, जिन व्यवसाय में आदेशानुसार उत्पादन या कोई उपकार्य किया जाता है, वहाँ उपकार्य की लागत की समीक्षा तथा लाभ हानि की जानकारी प्राप्त करने हेतु उपकार्य लागत पद्धति यानी कि जॉब कॉस्टिंग या जॉब कार्ड, ये पद्धति। अब जॉब जॉब कॉस्टिंग कहाँ एप्लीकेबल होगा? प्रिंटर्स है, मशीनी, पुर्जे, निर्माता, फाउंड्री तथा सामान्य इंजीनियरिंग कार्यशाला द्वारा अपनाई जाती है। जबकि कॉन्ट्रैक्ट कहाँ पे एप्लीकेबल होगा, ये इसमें समझना है। जब कार्य का स्वरूप बड़ा हो, लंबी अवधि तक चलने वाला हो, प्रत्येक ठेके के लिए पृथक पृथक खाता रखा जाता हो, इस पद्धति का मुख्यतः भवन, सड़क, बांध, अन्य निर्माण कार्य आदि में होता है। तो मुख्य बात क्या है, जॉब एंड कॉन्ट्रैक्ट कॉस्टिंग कहाँ एप्लीकेबल होगा? जहाँ पर आदेशानुसार ऑन ऑर्डर कार्य किया जाए। पहली बात तो ऑन ऑर्डर। अब जॉब कहाँ एप्लीकेबल होगा? जहाँ कार्य की अवधि कम हो, कार्य की लागत कम हो, कार्य चार दीवारी के भीतर साधारणतः संपन्न किया जाता है। जैसे प्रिंटिंग प्रेस है, प्रिंटिंग प्रेस में आप ऑर्डर देते हैं कि हमें ये कार्ड छपवाने हैं या ये चीज़ छपवानी है, तो आपने ऑर्डर दिया और उसकी कार्य की अवधि ऐसा थोड़ी है कि छः महीने पाँच महीने लगेगी, एक घंटा दो घंटा पाँच घंटे में वो कार्य संपादित हो जाएगा। कार्य की अवधि कम, कार्य की लागत कम और कार्य जो है चार दीवारी के भीतर संपन्न किया गया, इसलिए वहाँ पर जॉब कॉस्टिंग होगा। आपने ऑर्डर दिया उसके बाद। अब कॉन्ट्रैक्ट कॉस्टिंग कहाँ होगा? कॉन्ट्रैक्ट कॉस्टिंग भी ऑन ऑर्डर, काम कहाँ होगा? ऑन ऑर्डर। अब ऑन ऑर्डर कैसे होगा? आप पहले आदेश दें, जैसे आपको मकान बनवाना है तो ऐसी स्थिति में आप कॉन्ट्रैक्टर को ऑर्डर देंगे कि ये स्थान है हमारा, इसमें इस प्रकार हमारा ये मैप है मकान का और आपको ये कार्य संपादित करना है। तो पहले आपने ऑर्डर दिया। अब बात आती है कि कॉन्ट्रैक्ट जो है कार्यस्थल पर होता है, फैक्ट्री में नहीं होगा। एट साइट, कहाँ पे होगा? एट साइट, कार्यस्थल पे ही कार्य करना होगा, वहाँ पर कॉन्ट्रैक्ट कॉस्टिंग। कार्य की अवधि लंबी होती है, कार्य की लागत अधिक होती है, ऐसी स्थिति में कार्य एट साइट पे ही संपन्न किया जाएगा। ऐसा नहीं कि ठेकेदार या कॉन्ट्रैक्टर अपने घर से मकान बना लाए और आपके जहाँ प्लॉट है वहाँ रख दिया कि साहब ये मकान तैयार, नहीं, उसको एट साइट पे काम करना होगा। तो कॉन्ट्रैक्ट कॉस्टिंग कहाँ एप्लीकेबल होता है? जैसे रोड्स, सड़क बनाते हैं, बिल्डिंग है, ब्रिज बांध है, या जो शॉपिंग मॉल्स हैं, रेलवे ट्रैक है, रेलवे ट्रैक है, तो ऐसी स्थिति में उनको उस ट्रैक को बनाने के लिए, उस सड़क को बनाने के लिए उस कार्यस्थल पे ही जाना होगा। तो जहाँ पर कार्य की अवधि अधिक हो, कार्य की लागत अधिक हो, कार्य कार्यस्थल पर ही संभव हो, वहाँ पे कॉन्ट्रैक्ट कॉस्टिंग एप्लीकेबल होगा। जहाँ कार्य की लागत कम, कार्य की अवधि कम और कार्य चार दीवारी के भीतर संपन्न किया जाए, वहाँ पर जॉब कॉस्टिंग। दोनों ही स्थितियों में कार्य कब संपन्न किया जाएगा? आदेश अनुसार। पहले आप आदेश दें, फिर उसके बाद कार्य संपन्न किया जाए, वहाँ contract costing and job costing. Next, process costing. Process costing वहाँ पर एप्लीकेबल होता है जहाँ कंटिन्यूटी इन प्रोडक्शन हो, कोई रॉ मटेरियल, कोई कच्चा माल एक से अधिक प्रक्रियाओं में से गुजरने के पश्चात पक्के माल में निर्मित होता हो, वहाँ पर कॉन्ट्रैक्ट कॉस्टिंग मेथड का उपयोग किया जाता है। यह पद्धति ऐसे उद्योगों में अपनाई जाती है जहाँ सतत उत्पादन हो, उत्पादन क्रिया अलग-अलग एवं नियमित प्रक्रियाओं में होती हो और प्रत्येक प्रक्रिया का निर्मित माल तुरंत आगे वाली प्रक्रिया का कच्चा माल बन जाता है। चूँकि निर्मित माल प्रत्येक प्रक्रिया के अंत में उपलब्ध होता है, अतः केवल प्रत्येक प्रक्रिया की लागत जानना ही आवश्यक नहीं होता, वरन प्रत्येक प्रक्रिया में वस्तु की इकाई लागत ज्ञात करना भी आवश्यक होता है। इस पद्धति के अंतर्गत प्रत्येक प्रक्रिया के लिए अलग-अलग खाता रखा जाता है तथा उस पर होने वाले समस्त व्यय उससे चार्ज किए जाते हैं। प्रक्रिया लागत पद्धति सामान्यतः साबुन, कपड़ा, तेल, रसायन एवं दवा जैसे उद्योग में लागू होती है। अब देखिए, आपको मैं एक उदाहरण से समझाता हूँ प्रोसेस कॉस्टिंग का।
फर्स्ट, नियमित प्रक्रिया अलग अलग प्रक्रियाओं से गुजरने के पश्चात जो फिनिश गुड में या निर्मित माल में परिवर्तित होते हैं। हमें प्रोसेस कॉस्टिंग के अंतर्गत प्रत्येक प्रोसेस की अलग अलग लागत निर्धारित करनी होती है, क्योंकि अलग अलग स्थितियों में बिकता है। पेट्रोलियम इंडस्ट्री है, आप जो पेट्रोल परचेज करते हैं उसकी लागत अलग है, डीजल की अलग है, केरोसिन की अलग है, एलपीजी की अलग है। तो हिंदुस्तान पेट्रोलियम या इंडियन ऑयल सबके अलग अलग अकाउंट बनाएगा। कैसे? Petrol account, diesel account, LPG gas account, kerosene account. अनेकानेक प्रक्रियाओं से गुजरने के पश्चात आपको पेट्रोल प्राप्त होता है, तो हर एक की प्रोसेस अलग अलग है। अब पेट्रोल भी एक हाई पावर पेट्रोल यानी कि वाइट पेट्रोल जो हमारे वायुयान में पेट्रोल का प्रयोग होता है, जो हम बाजार से पेट्रोल परचेज करते हैं उसकी तुलना में वो महंगा होता है क्योंकि वो और रिफाइंड होता है। तो ऐसी स्थिति में प्रत्येक प्रक्रिया की हमें अलग-अलग लागत ज्ञात करनी हो, वहाँ पर प्रोसेस कॉस्टिंग मेथड का उपयोग किया जाता है। नेक्स्ट है बैच कॉस्टिंग, जहाँ पर किसी प्रोडक्ट की जो कॉस्ट है वो अलग-अलग यानी कि बैच में निर्धारित की जाती है। बैच को एक यूनिट माना जाता है। इंडिविजुअल जो है यूनिट की कोई कॉस्ट नहीं होती, बैच की कॉस्ट होती है। लागत का जहां पर उत्पादन कार्य को सुविधा हेतु पृथक पृथक समूह में पूरा किया जाता है और प्रत्येक समूह की अलग-अलग लागत ज्ञात करनी होती है, ये वहाँ ये विधि अपनाई जाती है। इस रीति के अंतर्गत प्रत्येक समूह को उत्पादन की एक इकाई माना जाता है। समूह की लागत में बैच में उत्पादित कुल वस्तुओं की संख्या से भाग देकर प्रति इकाई लागत ज्ञात कर ली जाती है। इस पद्धति का उपयोग मुख्यतः खाद्य वस्तुओं का निर्माण, बेकरीज, दवाई कारखानों में होता है। यह पद्धति उपकार्य लागत पद्धति का विस्तार मात्र है। अब देखिए, जहां पर लागत का निर्धारण बैच में हो, समूह में हो, कैसे, मैं एक एग्जाम्पल के द्वारा आपको समझाता हूं। जैसे ऑलपिन यूज़ करते हैं हम, आप बाजार में जाएंगे तो आपको ऑलपिन का एक पैकेट 100 ग्राम 200 ग्राम उसका मिलेगा। ऐसा नहीं है कि आप कह देंगे भाई साहब मुझे दस ऑलपिन दे दीजिए, नहीं, उसकी कॉस्ट क्या है, एक बैच की है। इसी प्रकार बिस्किट्स, ब्रेड या आप देखिए मेडिसिन्स, दवाई लेके आते हैं आप, ये आपको बैच में मिलती है। बैच मीन्स आप कोई मेडिसिन लेने जाएंगे तो दस की एक स्ट्रिप होगी या पाँच की स्ट्रिप होगी। अब उसकी जो लागत है वो पूरे एक स्ट्रिप की कॉस्ट है, दस जो टेबलेट्स है उसकी कॉस्ट है, वो बैच की है। तो समूह में लागत निर्धारित की। बिस्किट्स आप एक पैकेट लेके आते हैं, ब्रेड एक पैकेट लेके आते हैं। आप ऐसा थोड़ी है कि भाई साहब हमें तो दस ब्रेड का स्लाइस दे दीजिए या पांच बिस्किट्स दे दीजिए, नो, वो आपसे बिस्किट के पैकेट का ही चार्ज करेगा। तो जहां लागत का निर्धारण बैच में होता है वहाँ बैच कॉस्टिंग जनरली वहाँ सिंगल यूनिट जो है नहीं होती, बैच कॉस्टिंग के आधार पर ही। कॉस्मेटिक आइटम्स बहुत से ऐसे हैं जो कि बैच में ही मिलते हैं, इंडिविजुअल नहीं उपलब्ध होते, वहाँ निर्धारण जो होता है बैच में होता है, तो वहाँ बैच कॉस्टिंग मेथड का उपयोग किया जाता है।